So hello future doctors and my dear parents, क्या हाल चाल? मुझे उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। मैं हूं आपका दोस्त Dr.Abhishek. दोस्तों, आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है अगर आप MBBS या बीडीएस करना चाहते हैं। आप सबको पता है कि आपका जो MBBS या बीडीएस में एडमिशन होता है वह आपके NEET के काउंसलिंग के बेस पे होता है, यानी आप NEET एग्जाम में जितना अच्छा स्कोर करते हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको गवर्नमेंट और प्राइवेट सीट्स मिलती हैं। काउंसलिंग दो फेजेस में होती है, एक होती है ऑल इंडिया कोटा काउंसलिंग और दूसरी होती है स्टेट कोटा काउंसलिंग। एआईक्यू में 15% MBBS सीट्स ऐड होती हैं और स्टेट कोटा में 85% MBBS सीट्स होती हैं। बहुत से स्टेट ऐसे हैं जहां पर जो है ओपन स्टेट है, यानी दूसरे स्टेट के बच्चे भी उस स्टेट से MBBS कर सकते हैं। अब गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज दोनों की अलग-अलग फीस है। गवर्नमेंट की फ़ीस कम होती है, लेकिन हर बच्चे को गवर्नमेंट सीट मिले इसकी पॉसिबिलिटी भी थोड़ी कम होती है। प्राइवेट कॉलेज की बात करें तो कुछ स्टेट हैं जिनमें केरला हो गया, कर्नाटका हो गया, इन स्टेट्स में जो प्राइवेट MBBS कॉलेज हैं उनकी फ़ीस थोड़ी सी कम होती है। तो मैक्सिमम बच्चे चाहते हैं कि अगर उनको गवर्नमेंट कॉलेज ना मिले तो वो किसी ऐसे स्टेट से MBBS करें जहां पर प्राइवेट जो कॉलेज MBBS के हैं उनकी फ़ीस कम हो। अभी तक क्या था कि केरला एक ऐसा ओपन स्टेट था जहां पर कोई भी बच्चा जो बाहर स्टेट से है वह जाकर जो है MBBS एडमिशन प्राइवेट कॉलेज में ले सकता था और कम फीस पे MBBS कर सकता था। उसके लिए क्या था कि केरला अपना एक सेपरेट Registration फॉर्म रिलीज़ करता था, बच्चों को उसमें अप्लाई करना होता था और जब आपका रजिस्ट्रेशन पहले से होता था तो आसानी से आपके NEET के स्कोर के बेस पर उस स्टेट में MBBS में एडमिशन मिल जाता था। और अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया था तो फिर नहीं होता है। अभी क्या कि इस बार कर्नाटका ने भी सेम रूल बना दिया है। जी हाँ, कर्नाटका की जो गवर्नमेंट है, जो काउंसलिंग बॉडी है, उसने भी ऑफिशियली ये बोल दी है कि अगर आप कर्नाटका से, आप कर्नाटका के हैं या कर्ना-, कर्नाटका से बाहर के हैं, अगर आपको MBBS या बीडीएस करना है तो वहाँ की जो अपनी एक एग्ज़ाम होता है CET Exam, उस एग्ज़ाम में आपको एटलीस्ट रजिस्ट्रेशन तो करना ही करना है, तभी आप NEET के स्कोर के बेस पर आप MBBS एडमिशन ले पाएंगे। अब जो बच्चे बाहर स्टेट से हैं, मतलब कोई बच्चा यूपी से है, कोई बच्चा बिहार से है, कोई राजस्थान से है, कोई दिल्ली से है, कोई महाराष्ट्र से, ऐसे बच्चों के लिए भी कंपलसरी है कि वो कर्नाटका के CET Exam में वो अपेयर हों। वहाँ के जो प्र-, अ, प्राइवेट कॉलेजेस हैं जिनकी फ़ीस कम है, तो टोटल प्राइवेट कॉलेजेस की फिफ्टी परसेंट, सॉरी, 15% सीट्स पर अदर स्टेट के बच्चे भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन थी। इस बार इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये डेट बाद में एक्सटेंड नहीं होगी।
Registration process start हो गया है। फोर्टीन्थ ऑफ फेब है लास्ट डेट कर्नाटका के CET Exam में Registration कराने के लिए, तो आप सभी प्लीज़ करा लें। आपके पास तो थोड़ा सा टाइम है, तो आज आप कुछ घ-, एक घंटे का प्रोसेस उससे कम लगता है, आप Registration करा लें। अगर आप चाहते हैं कि आप लो फीस वाले जो प्राइवेट MBBS कॉलेज कर्नाटका हैं वहाँ से MBBS करना चाहते हैं तो, तो ये थी बेसिक इन्फॉर्मेशन और बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी देश के फ्यूचर डॉक्टर्स के लिए एवं सभी पेरेंट्स के लिए। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और जमकर पढ़ाई करते ताकि इस बार आपका सिलेक्शन 100% सिक्योर हो जाए। सो अगेन इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी फ्यूचर डॉक्टर्स, सभी पेरेंट्स का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।